मुस्लिम पुलाव का अगर बादशाह कहा जाए तो ज़मज़म पुलाव सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा, क्योंकि इसका कोई जवाब नहीं। ये बनता है चिकन, मटन, अंडा, कोफ्ता, गुर्दा, कलेजी, ये सब के साथ। तो आइए चलते हैं, देखते हैं इसकी मेकिंग।
अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Zainab Ali from Zainab cook house. तो आप सभी के डिमांड पर मैं लेकर आई हूँ मेकिंग ऑफ ज़मज़म बिरयानी, या फिर कह सकते हैं ज़मज़म पुलाव। ये बॉम्बे की सबसे हिट Making है और बहुत बहुत ज़बरदस्त रहती है, because इसमें इतने सारे वैरायटीज़ होते हैं नॉनवेज के कि आपको मज़ा आ जाएगा। तो वीडियो जो है वो स्टार्ट से लेके एंड तक देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका इंग्रेडिएंट लिखा हुआ है, तो आप अपने घर पे भी बना सकते हैं। So without wasting much time, let's get started.
तो यहाँ पे बन रहा है टू केजीज ज़मज़म पुलाव, ठीक है। इस पे पहले आपको बकरे का मटन ले लेना है। अगर आप बीफ या फिर बफेलो या जो भी मीट आप यूज़ करना चाहते हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं, बट अगर बकरे का मटन आप लोगे तो उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। इसके बाद ginger paste, garlic paste, green chilli paste, ये सब आपको डाल देना है और नमक। मेक श्योर करें जो भी आप इंग्रेडिएंट यूज़ करते हो वो फ्रेश हो। इसके बाद डाल देना है ढेर सारे तेज़ पत्ते और ज़ीरा। बनाना बहुत इजी है बट स्टेप्स बहुत सारे हैं इसके अंदर। अब गया है इसमें स्लाइस्ड ओनियन और इसका आपको एक यखनी प्रिपेयर कर लेना है, एक मटन ब्रॉथ प्रिपेयर कर लेना है। ऑलमोस्ट आपको इसका पानी सुखा देना है मटन बना बना के, मटन मटन एकदम गल जाना चाहिए आपका, ठीक है। इसके बाद सेकंड प्रोसेस आता है कोफ्ते का। तो ये है कोफ्ता आ, का प्रोसेस जो है हाफ के जी मटन का कीमा लिया हुआ है इसके अंदर। इसके बाद इसमें डाला है ginger paste, garlic paste, green chilli paste. बहुत सारे मसाले नहीं जाते हैं, कम मसाले ही डालना है आपको। थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर जाएगा और बिरयानी मसाला जाएगा इसके अंदर। जो भी बिरयानी में आप मसाला डालते हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। और थोड़ा सा कटी हुई धनिया पत्ती, फ्रेश होनी चाहिए, सूखी भी नहीं होनी चाहिए, उससे टेस्ट नहीं आएगा। बेसन आपको ले लेना है ताकि इसका अच्छा सा बाइंडिंग हो, कोफ्ते आपके टूटे ना। कोफ्ता बनाना बहुत हार्ड नहीं है बट उस उसमें जो है वो टिप्स एंड ट्रिक्स आपको थोड़े देखने पड़ते हैं। तो आप मेक श्योर करें कि एक एक प्रोसेस जो है आप ध्यान से देखें। और जो कीमा आप लोगे तो उसे बोलिए बुचर को कि इसे तीन से चार बार मशीन से निकाले ताकि इसके अंदर कोई भी लंप ना रहे। ये बहुत मलाई की तरह सॉफ्ट होने चाहिए। जितना सॉफ्ट आपका कीमा होगा उतना ही कम चांसेस होगा कि आपके कोफ्ते तेल में जाके फटे। तो छोटे-छोटे बॉल्स आपको बना लेने हैं। यहाँ पे हमारा मटन गल रहा है, तो मटन आपको कुक करना है अराउंड एटी परसेंट, आपको पूरा कुक नहीं करना है और पानी जो है उसका थोड़ा सुखाते रहना है। अब ज़मज़म पुलाव का जो है वो प्रोसेस बहुत सारे होते हैं because उसमें वैरायटीज़ ऑफ नॉनवेज जाता है।
यहाँ पे थोड़े डेकोरेशन के हिसाब से लिया हुआ है फ्रेंच बीन्स, बट अगर आपको स्किप करना है तो आप स्किप कर सकते हैं। बट कलरफुल दिखता है जब ज़मज़म पुलाव तो उसका मज़ा कुछ और ही होता है। यहाँ पे है फ्रेंच फ्राइज़ या फिर आप बोल सकते हैं पटैटोज़, तो इसे आपको कलर कर लेना है। अब कलर बहुत सारे लोग पसंद नहीं करते हैं, बट ये केटरिंग स्टाइल मेकिंग है तो इसमें कलर जाएगा ही जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा येलो, ग्रीन और रेड और वाइट कलर जो नॉर्मल कलर है, इसको कट करके कलर करके आपको इसे डीप फ्राई कर लेना है। इसे आपको अच्छे से क्रंच आने तक पकाना है। ज़मज़म पुलाव दिखने में जितना अच्छा दिखता है उतना उसका टेस्ट भी बेहतरीन होता है। आ, ऐसे नहीं बोला जाता है इसे किंग ऑफ पुलाव इन मुंबई, और ये सिर्फ मुंबई में ही ज़्यादा करके बनता है ज़मज़म पुलाव। ये एक्चुअली अगर आप बोला जाए तो ये कोई मुग़ल डिश नहीं है, ये मुंबई वालों ने ही इसे इन्वेंट किया है।
अभी हो गए।
तो अच्छे से फ्राई करें आप इसे, ठीक है। तो यहाँ पे सब चीज़ फ्राई हो गई है, फ्रेंच बीन्स और पटैटोज़, कोफ्ते। यहाँ पे आपको बहुत सारे अंडे ले लेना है। अंडा आपको अच्छे से हार्ड बॉईल करना है, सॉफ्ट बॉईल नहीं करना है। अब यहाँ पे बकरे की कलेजी और गुर्दा ले लेना है, उसे भी हम फ्राई करेंगे थोड़ा सा मैरिनेट करके। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, सॉल्ट। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आप सॉल्ट स्किप कर देते हैं, तो स्किप नहीं करना है, that is a common sense कि हर चीज़ में सॉल्ट पड़ता ही है, बट आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें, ठीक है। तो इसके अंदर जो ज़मज़म पुलाव में फ्राइंग प्रोसेस बहुत है, यखनी तो एक ही बार बनाना है, बट आपको स्टेप बाय स्टेप इतनी चीज़ फ्राई करनी पड़ती है, तो इसलिए ये one of the expensive pulao है मुंबई में। अब देखा आपने कितना खूबसूरत दिख रहा है ये फ्रेंच फ्राइज, कोफ्ते, फिर French beans. So this gives flavour to the pulao. Now comes chicken. तो चिकन अराउंड डेढ़ किलो है, तो मटन भी uh, बहुत सारा है, चिकन भी बहुत सारा है। तो चिकन में आपको ग्रीन चिली का पेस्ट डाल देना है, <clears throat> फ्रेश यूज़ करें, इसमें सॉल्ट डाल देना है और इसको भी डीप फ्राई कर लेना है। आपको पूरा नहीं पकाना है, अराउंड सेवेंटी परसेंट तक ही पकाना है, because chicken already pulao में पकेगा तो मैश ना हो जाए, तो ये आपको इसका ख्याल रखना है। डीप फ्राई होने के बाद आपको इसे निकाल लेना है।
इसमें कितना टाइम लगेगा भाई?
अब यहाँ पे मटन का जो पानी है, जो ब्रॉथ था, वो ऑलमोस्ट सूख चुका है। अब यहाँ पे तड़के की हम तैयारी कर रहे हैं, तो स्लाइस्ड ओनियन है, थोड़ा सा करी लीव्स है, तो खूब सारा ऑयल आपको ले लेना है। अगर आप पुलाव बना रहे हैं तो पुलाव का एक एक दाना ऑयल में दिखना चाहिए, तो ही वो पुलाव है, वरना तो वो खिचड़ी ही है या फिर वो तहारी है।
ठीक है। तो तेल गरम होने के बाद थोड़ा सा दालचीनी, थोड़ा सा तेज़ पत्ता, थोड़ा सा ओनियंस, ये सबको आपको अच्छे से ज़ीरा डाल के अच्छे से आपको इसे सौटे कर लेना है। और curry leaves, curry leaves optional है, डालना है तो डालें, नहीं तो मत डालें। अगेन थ्री पेस्ट, मैं इसे थ्री जी पेस्ट भी बोलूँगी, <laughs> जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट, इसे डाल के आपको अच्छे से भून लेना है जब तक कि इसका एक रॉ स्मेल चला ना जाए। गाइस, अगर आपने अभी तक Instagram या फिर फेसबुक पे फॉलो नहीं किया है सो do follow us और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इसका प्रोसेस कैसा लग रहा है। अब चिकन और गोश्त डाल के आपको इसे अच्छे से भून लेना है। ऑलमोस्ट सारी चीज़ पकी हुई है बट आपको थोड़ा सा और पकाना है। नाउ बिरयानी मसाला, अगर बिरयानी मसाला नहीं है तो आप नॉर्मल गरम मसाला डाल के भी इसे बना सकते हैं और इसे अभी अच्छे से भून लेना है। थोड़ा सा पानी डालना है ताकि सारे मसाले जो है वो उसका एक अच्छा सा फ्लेवर आए। अब थोड़ा सा कटा हुआ धनिया, बहुत इजी है बट थोड़ा सा प्रोसेस है क्योंकि हर एक चीज़ का एक अपना फ्लेवर है तो उसे उसी तरीके से बनाना है। यहाँ पे है दावत की बासमती राइस। ज़मज़म बना रहे हैं तो आप दावत का ब्रांड यूज़ करें because उसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। देन इसके अंदर गया थोड़ा सा धनिया पाउडर। इसमें ज़्यादा मसाले नहीं हैं बट इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त लगता है। पानी सूखने तक आपको चलाना है। आप देखें वो भटियारा कैसा चम्मच चलाता है, आपको वैसा ही चलाना है ताकि आपके चावल टूटे ना। थोड़ा सा ज़ीरा और कड़ी पत्ता डालना है आपको, उसको थोड़ा सा दम दे देना है, ठीक है। तो दम आपके पर डिपेंड है कि आप कितना देर तक दे रहे हो। उसके बाद आपको ऑयल, अच्छा खासा ऑयल गरम कर लेना है बिकॉज आपको इसका तड़का देना है इसके ऊपर। थोड़ा सा हम कलर डालेंगे, कलर इज़ ऑप्शनल, बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आता है but still again I am saying कि this is a making of catering style food, तो आप फॉलो करोगे तो आप अच्छे से अच्छा खाना घर पे भी बना सकते हैं। अब बारी आती है सब चीज़ गार्निश करने की। चावल को आपको साइड साइड से खोलना है, बीच में से चम्मच ना डालें ताकि वो टूटे ना।
कोणी होती
अंडा जो है वो आपको हार्ड बॉईल करना है, सॉफ्ट बॉईल ना करें। इसको आपको फोर पीस में कट कर देना है। ये तो मैंने थोड़ा टेस्टिंग किया था वहाँ पे तो इसलिए थोड़ा प्लेट में निकाला हुआ है। Okay, so back to the making. अब आपको इसे गार्निश कर लेना है और जो भी कोफ्ते, फ्रेंच फ्राइज, फ्रेंच बीन्स ये सब डाला जो है आपने, वो आपको पूरे अच्छे तरीके से इसे स्प्रेड कर लेना है ऑल ओवर द राइस. ज़रूर से बनाएं क्योंकि I am sure आपको ये बहुत ज़बरदस्त लगेगा। इसके जैसा पुलाव किसी का नहीं है। Zam Zam pulao is the best pulao I ever had. So I hope आपको ये पसंद आया होगा।
हाँ।
गिरिस्टार।
सो गाइस आई होप आपको ज़मज़म बिरयानी की जो मेकिंग है वो ज़बरदस्त लगी होगी। तो अगर ज़बरदस्त लगी है तो कमेंट करके बताएं कि लगी है ज़बरदस्त, और अगर आपको कोई और मेकिंग चाहिए तो वो कमेंट में ज़रूर बताएं। बहुत सारों का रिक्वेस्ट है कि ये बनाइए वो बनाइए, तो सब बनेगा, सबकी रिक्वेस्ट मैंने नोटेड की हुई है। तो थोड़ा सा सब्र, बस थोड़ा सा सब्र और वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगा। सो, मिलती हूँ नेक्स्ट मेकिंग के साथ या व्लॉग के साथ। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।